आप लोगों का ये जो पहला एहतजाज, जलसा, धरना, whatever you want to say it, मुझे तो लगा था ये तो जो मुत्तहिदा हुकूमत है ना, आप तो इसको फौरन चलता करेंगे, लेकिन वहां पर तो आपस में फूट पड़ गई। आप लोगों ने भी क्या यही एक्सपेक्ट किया था?
का तो ये करना सही। देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी फूट पड़ी है। बाज़ चीज़ें <clears throat> जिन चीज़ों का आपने जिक्र किया है वो वो छोटी मोटी चीज़ें हर जगह पे चलती रहती हैं, वो ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। रही बात ये कि जो जलसा हुआ था पशीन में वो तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त हुआ था। अब उसके बाद आप देखते जाएंगे कि ये बिल्डअप होता जाएगा। और ये याद रखें, क्वेटा नॉर्मली अगर आप देखा जाए तो जो बलूचिस्तान है उसमें Pakistan तहरीक इंसाफ की सबसे कम एक मकबूलियत होती है generally between the three provinces, ठीक है। अच्छा, उसमें आप देखेंगे जो जो वो उसमें था, इसमें कोई शक नहीं कि वहाँ पे हमारे साथ वहाँ की जो कौम परस्त जमातें वो भी थी, लेकिन उसमें आप देखेंगे एक सिग्निफिकेंट तादाद जो झंडों की थी वो Pakistan तहरीक इंसाफ की थी, एक सिग्निफिकेंट तादाद। और इसमें कोई शक नहीं है कि उन पार्टियों के भी एक बहुत बड़ी तादाद थी। तो all in all it was a very big जलसा, ठीक है। अब ये याद रखिए कि <clears throat> ये छोटी मोटी रेटोरिक और बाज़ बातें जिस तरीके से कहीं जाए बाज़ वो वैसे नहीं होती, लेकिन मौलाना साहब ने भी एक कहा है, उन्होंने कहा है कि जो उनकी जो वो एज एन अपोजिशन अपना जलसे या अपना जुलूस या अपना एहतजाज रिकॉर्ड करने जा रहे हैं, उन्होंने कहा है कि अगर वहाँ पे कोई जमात भी आ जाती है, और ऑब्वियसली उन्होंने मेन जो जो इशारा दिया है वो Pakistan तहरीक इंसाफ के लिए, तो वो उसको welcome करेंगे। अब Pakistan तहरीक इंसाफ I am sure इन चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करते हुए, उनके साथ डिस्कशन करते हुए हो जाएगी। अगर Pakistan तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी और जे यू आई, अगर ये तीनों इकट्ठी हो जाती है, मैं let's me rephrase it, जब ये तीनों इकट्ठी हो जाती हैं तो फिर ये मेरे ख्याल में इस वक्त जो Pakistan का जो 90 परसेंट स्ट्रीट पावर है वो इन तीन जमातों के पास है।
हम्म।
90 परसेंट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो बाकी रह जाते वो टेन परसेंट रह जाते हैं। और ये याद रखें, जब 2021 में जब या 90 2019 में जब ये अपोजिशन, उस वक्त की जो अपोजिशन थी वो जब कोई भी लॉन्ग मार्च जब करते थे वो जे यू आई की स्ट्रीट पावर के बेसिस पे वो आते थे और वो लोग मेनली स्टेज पे आके तकरीरें कर जाते थे, लेकिन नीचे 90 परसेंट या 95 परसेंट जो स्ट्रेंथ होती थी वो जे यू आई की होती थी। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो आगे आगे तो इनके लिए बहुत ज़्यादा मसला होना शुरू हो जाएगा, अच्छा खासा मसला होना शुरू हो जाएगा। और जो मुझे इतलात है, जनरली बाज़ लोगों के लिहाज से इतलात है, वो ये है कि इनके अंदर अच्छी खासी जो है ना एक तशवीश और एक वो पाई जा रही है। और जहाँ और जहाँ तक मैंने सुनने में आया है कि ये लोग इतना तो कर दिया कि जी हम मिड टर्म इलेक्शंस करा सकते, तो पाँच साल थे, ढाई साल पे तो ये आ गए। और मेरा ये ख्याल है ये ढाई साल की बजाय या अगले ढाई तीन चार महीनों के अंदर अंदर इनके अंदर प्रॉब्लम हो जाएगी। आपने एम क्यू एम की आ, वो देखिए आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे उन लोगों ने तो पीपल्स पार्टी को बहुत आड़े हाथों लिया है कि कराची में क्या कर रहे क्या नहीं कर रहे। पीपल्स पार्टी जो है जनरली उनका अगर आप देख ले वो कोई ख़ास खुश नज़र नहीं आ रही है इसके साथ। और अगर हम जावेद लतीफ़ साहब की बातों को देखें तो जावेद लतीफ़ साहब तो इनफैक्ट उन्होंने ये कबूल कर लिया है कि जो रिजीम चेंज थी उसमें बाजवा साहब का सबसे बड़ा किरदार था, क्योंकि उन्होंने कहा कि हम तो इस हक में नहीं थे लेकिन हमसे मजबूरन कराया गया, जोरी से कराया गया है।